हेलो एवरीवन, आज है शनिवार 8 अप्रैल 2023 और इस वीडियो में बात करेंगे adani Green Energy लिमिटेड के शेयर के बारे में। शेयर में थर्सडे को 5% की तेजी थी, शेयर आठ सौ छप्पन रुपए पैंतीस पैसे पे बंद हुआ। और adani group को लेकर अच्छी खबरें आ रही हैं, पॉजिटिव न्यूज आ रही है। ऐसे में adani group के शेयर्स और रैली कर सकते हैं। सारी बातें बताऊंगा डिटेल में इस वीडियो में, तो वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स। adani green की अगर बात की जाए तो पिछले एक महीने में शेयर के प्राइस में अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली है। 31% से ज्यादा ये शेयर भाग चुका है और 24 जनवरी को हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट आया था, उसके बाद पूरे adani group के शेयर्स में एक पैनिक का माहौल बना था। पर अब अच्छी खबरें आ रही हैं, पॉजिटिव न्यूज आ रही हैं पूरे adani group को लेकर। हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट ने जिस तरह का कोहराम मचाया था adani group के शेयर्स में, वो अब कम होते हुए नजर आ रहा है। ऐसे में ये शेयर्स और रैली कर सकते हैं। और सपोर्ट कहां से देखने मिला? सपोर्ट देखने को मिला जीक्यूजी पार्टनर्स से। जीक्यूजी पार्टनर एक अमेरिकन इन्वेस्टमेंट फर्म है और उसने हेविली इन्वेस्ट किया adani group के शेयर्स में और इसे एक अच्छा सपोर्ट देखने को मिला। 15,000 करोड़ से ज्यादा का निवेश किया है adani group के शेयर्स में जीक्यूजी पार्टनर्स ने। और अब एक और अच्छी खबर देखने को मिली है जीक्यूजी पार्टनर्स के राजीव जैन के द्वारा। जी हां, ये कंपनी के सीईओ हैं और उन्होंने adani group के शेयर्स को लेकर बहुत सारी अच्छी बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि 5 साल में छप्पर फार रिटर्न दे सकता है adani group के शेयर्स। जीक्यूजी पार्टनर के राजीव जैन की भविष्यवाणी है। 15,446 करोड़ का निवेश किया है जीक्यूजी पार्टनर्स ने adani group में और ये बहुत बड़ा निवेश है जब शेयर्स में कोहराम मचा हुआ था उस टाइम पे। और ये निवेश adani green के शेयर्स में भी है। adani green के 5 करोड़ छप्पन लाख शेयर्स खरीदे गए हैं 504 रुपए के भाव में। तो adani green के लिए एक पॉजिटिव न्यूज है और पूरे adani group के लिए एक पॉजिटिव न्यूज है कि जीक्यूजी पार्टनर्स ने एक कॉन्फिडेंस दिखाया है adani group में। इसके अलावा मैं बात करूं तो adani पोर्ट्स के भी शेयर खरीदे गए थे 8 करोड़ छियासी लाख शेयर्स, adani इंटरप्राइजेस के भी शेयर खरीदे गए थे और adani ट्रांसमिशन के भी शेयर खरीदे गए थे। तो हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट जो यूएस से आई थी और उसने कोहराम मचा दिया था adani group के शेयर्स में, उसके बाद अमेरिका से ही फिर से सपोर्ट देखने को मिला है जीक्यूजी पार्टनर्स से और जीक्यूजी पार्टनर्स ने हेविली इन्वेस्ट किया है adani group के शेयर्स में। तो एक और जहां हिंडनबर्ग ने adani group के शेयर्स को तोड़ दिया था, वहीं जीक्यूजी पार्टनर्स ने अच्छा खासा निवेश किया है adani group के शेयर्स में। और अच्छी बातें कही हैं राजीव जैन ने, जो सीईओ हैं जीक्यूजी पार्टनर्स के, उन्होंने कहा है कि adani group का जो कोल माइनिंग एसेट्स है या डेटा सेंटर्स है या मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट में जो मेजोरिटी स्टेक है वो हेल्दी बिजनेस का साइन है। उन्होंने कहा है कि एयरपोर्ट की कीमत ही कंपनी से ज्यादा हो सकती है, इसकी जमीन एशिया की सबसे महंगी रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज में शामिल है। जैन ने कहा है कि adani group के बारे में हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता।
तो एक बड़ा सपोर्ट देखने को मिला है जीक्यूजी पार्टनर्स के द्वारा adani group को लेकर और ये एक अच्छी खबर है। अगर आगे की बात की जाए तो एक और पॉजिटिव न्यूज adani green के लिए निकल के आ रही है और adani green को बीएसई और एनएसई ने long term additional surveillance measure framework यानी एएसएम फ्रेमवर्क के पहले स्टेज के तहत रखने का फैसला किया है और ये फैसला 10 अप्रैल से लागू लागू हो जाएगा। तो एएसएम के लिस्ट टू से निकाल के लिस्ट वन में डाल दिया गया है adani green को और ये भी एक पॉजिटिव न्यूज है adani green के लिए। अगर मैं बात करूं तो एक से एक पॉजिटिव न्यूज आ रही है और एक और पॉजिटिव न्यूज आया है अपोजिशन के एक बड़े लीडर शरद पवार जो एनसीपी से ताल्लुक रखते हैं, उन्होंने कहा है कि adani group को टारगेट किया गया था और जेपीसी के लॉजिक, जेपीसी के डिमांड के पीछे वो कोई लॉजिक नहीं देखते। तो जिस तरह से अपोजिशन ने हमला किया था सरकार के ऊपर में जेपीसी को लेकर, जिस तरह से वो डिमांड कर रहे थे कि adani group को, को प्रोब करने के लिए एक जेपीसी बनाया जाए, उसके उसका अपोज किया है शरद पवार ने, तो इससे एक बहुत बड़ा सपोर्ट मिला है adani group को। adani group को सब के सपोर्ट में एक बहुत बड़े नेता उतर के सामने आए हैं अपोजिशन के, तो इससे भी एक पॉजिटिव सेंटिमेंट बनेगा adani group को लेकर। जिस तरह का नेगेटिव सेंटिमेंट बन गया था कि लग रहा था जैसे adani group में सारी चीजें फॉल्स ही चल रही हैं, फेक ही चल रही हैं, लेकिन अब सपोर्ट देखने को मिला है। जीक्यूजी पार्टनर्स ने जिस तरह से सपोर्ट किया है, शेयर्स खरीद के adani group के, अब अपोजिशन के एक बड़े नेता ने भी कहा है कि जिस तरह से जेपीसी के डिमांड को लेकर हमलावर थी अपोजिशन, वो बिल्कुल फॉल्स था। तो इस तरह इससे adani group को लेकर एक पॉजिटिव सेंटिमेंट फिर से बन रहा है। एक और पॉजिटिव खबर यह है दोस्तों कि adani green green energy sector में काम करती है और ग्रीन एनर्जी सेक्टर का डिमांड आने वाले टाइम में बढ़ने वाला है। अगर मैं कंपनी की बात करूं तो मैं आपको कंपनी का वेबसाइट दिखाना चाहूंगा और company solar power, wind power, hybrid power, solar parks में है और 20,434 मेगावाट रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी है और रिन्यूएबल एनर्जी का डिमांड आने वाले टाइम में बढ़ने वाला है। सोलर पावर का 4,913 मेगावाट का कैपेसिटी है कंपनी का, विंड पावर का 971 मेगावाट का कैपेसिटी है और हाइब्रिड पावर का 2140 मेगावाट का कैपेसिटी है कंपनी का। तो रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में कंपनी काम करती है, इक्यानवे लोकेशंस पे है, 12 स्टेट्स में है और रिन्यूएबल एनर्जी का डिमांड आने वाले टाइम में बढ़ने वाला है। तो जिस तरह से हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट आई थी 24 जनवरी को और उसके बाद से adani group के शेयर्स में कोहराम मचा, वो कोहराम अब कम होते हुए नजर आ रहा है। पिछले छह महीने की बात कीजिए तो अभी भी adani green का शेयर 60% टूटा हुआ है। 2000 के लेवल्स पे था जब हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट आया था और उसके बाद शेयर काफी टूटा, लेकिन उसके बाद एक रिकवरी देखने को मिल रही है। पिछले एक महीने में adani green के शेयर में 31% भागा।
और जिस तरह की पॉजिटिव खबरें आ रही हैं, मुझे लगता है एक रैली बन सकती है आगे भी adani group के शेयर्स में, क्योंकि जैसा मैंने बताया कि जीक्यूजी पार्टनर्स ने कंपनी के शेयर्स खरीदे हैं। दूसरी बात है कि एएसएम लिस्ट टू में शामिल कर दिया गया है adani group, adani adani green को। और अब अपोजिशन में भी जो एक तीखापन था ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को लेकर, वो भी कम होते हुए नजर आ रहा है। शरद पवार जैसे नेता ने इसको अपोज किया है और बताया है कि adani group को टारगेट किया गया था। उन्होंने हिंडनबर्ग के बारे में भी कहा है कि हिंडनबर्ग ने जानबूझकर adani group को टारगेट किया था। तो काफी अच्छी खबरें आ रही है adani group को लेकर और ऐसे में शेयर्स और ऊपर के प्राइस टारगेट्स दिखा सकते हैं। तो ये था मेरा adani green को लेकर असेसमेंट फ्रेंड्स। मुझे लगता है रैली कंटिन्यू कर सकती है शेयर में, बीच-बीच में मुनाफा वसूली जरूर देखने को मिलेगी, पर जिस तरह के सेक्टर में ये कंपनी काम करती है ग्रीन एनर्जी में, उसका डिमांड आने वाले टाइम में बढ़ने वाला है। साथ ही कंपनी को लेकर पॉजिटिव खबरें भी आ रही है। जीक्यूजी पार्टनर्स ने हेविली इन्वेस्ट किया है कंपनी में और पंद्रह हजार करोड़ से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट है, जिसमें adani green के शेयर्स में भी इन्वेस्टमेंट है जैसा मैंने बताया। साथ ही राजीव जैन जी ने बताया है कि कंपनी आने वाले टाइम में छप्पर फार रिटर्न दे सकती है, एक मल्टी बैगर साबित हो सकती है, ऐसा राजीव जैन जी कहते हैं। तो मुझे लगता है adani green के शेयर में अभी और तेजी बन सकती है, एक पॉजिटिव सेंटीमेंट बन रहा है मार्केट में adani green के शेयर को लेकर। और ऐसे में शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स दोनों अब adani group के शेयर्स को टारगेट कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म में भी ये शेयर अच्छा रिटर्न दे, दे सकते हैं। मत भूलिए अभी भी शेयर काफी टूटा हुआ है, काफी नीचे है। और एक बड़ा एलिगेशन जो हिंडनबर्ग ने लगाया था वो ये था कि वैल्यूएशंस काफी हाई हैं adani group के शेयर्स को में, लेकिन अब जब ये इतने गिर चुके हैं adani group के शेयर्स, मुझे लगता है अब इनके वैल्यूएशंस काफी अच्छे हो गए हैं और न्यूज भी पॉजिटिव आ रही है। तो ये था मेरा असेसमेंट फ्रेंड्स adani green को लेकर। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस तरह के कंटेंट्स मैं डालते रहता हूं। और शेयर बाजार में निवेश करने से पहले अपना रिसर्च जरूर कर लेना। Thanks for watching.